शाशी उपाजैज आदने कर्मा नंदा जी, मंजपर उपस्थे, पार्टी के बहुत वरिष नेता, आदने एहमद हसन जी, आदने उधै पताफसीं जी, और उपस्थे सभी समाजवाजी साथी पतकार बंदूँदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूद शाशी पतको बूरे प्रदेश और देशवाशियों को, आज 15 एगस की बहुत-बहुत बधाई और शुक्तामनाय देता हूं। साथी साथ आज का दिन उन लोगों को भी याद करने का है, जिनके बलगान से, जिनके प्रयासों से, अपना भारत देश और भारत देश को आजादी मिली। और भही आज का दिन 15 एगस इस बात के लिए भी है, जान लाखों लोगों ने अपनी जान में चावर कर दी, जिस संकल को लेकर के भारत को आजादी मिली, क्या भारत उसी रास्ते पर है के नही है। हमारे देश की सबसे बड़ी पैचान यही है, के हम सबी जाती धरम के लोग मिलकर के रहते हैं, दुनिया के जितने भी देश हैं, पूरे धरती पे जितने भी देश हैं, इतनी अलग लग जाती के, इतनी अलग लग भाशा के, इतनी अलग लग पहनावा, इतनी अलग लग साथ इतने लोग कही नहीं रहते होंगे जितने भारत में रहते हैं। LEGTHAL कुछ सालों से देख रहे हैं कि जो हमारे भारत की गंंगा जमणीर draft हैं उसको ख토्म करने के उन्छा प्यास हो रहे हैं। भारत की जो पैचान है उसको ख़तम करने कोजिश हो रही है इसलिए आज समाजवादियों को इस बात का संकल भी लेना चाहिए कि हमारा भारत देश एक हो हमारे भारत में रहने वाले लोग हम आपस में एक दूसरे से प्यार करते हैं एक दूसरे के सहयोग करने वाले लोग है और वहीं आज ये भी तैकरना है कि हमारे देश का भविश्य क्या हो कुछ रोग पुरानी बातों में उज्जा करके समाज को बठना चाते हैं आज हमारे देश के सामने किसानों के सामने संकट है और हमें पैचानना पड़ेगा उन लोग को जिन लोगों ने हमारे अंद दाता के अपमानित करने का काम करिया है जहां एक तरफ अंद दाता अपमानित हो रहा है वहीं दूसरी तब हमें उल्जाने के लिए अन महुस्ता मनाय जा रहा है हमारे देश की अर्थ ववस्ता की रीड है किसान अगर किसान और खेती बरवादी हो गई तो हमारा देश तुशाल नहीं हो सकता है कोविट के समय पर हम लोगों ने देखा कितने अपने करीब लोगों की जान चली गई हम लोग बचा नहीं पाए जहां दवाईयों का भाग था, डॉक्टरों का भाग था, बिस्टरों का भाग था और जो दुनिया ने हमारी तश्वीर देखी है कि लोग अपने आप सिलिंडर का इंतिसाम कर रहे थे वो ये जानते थे कि अगर सिलिंडर हमें मिल जाएगा तो हमारी जान बच जाएगी लेकिन जो सरकारे रहीं वो हमारे गरीबों को अनाथ छोड़ दिया उनको अपने सारे पर छोड़ दिया दवाई, बैड और ऑक्सिजन उपलग नहीं करा पाए जिसकी वैसे बड़े पैमाने पर लोग जान चली गई आज दुनिया में हमारा देश इसलिये नौजमान है क्योंकि नौजमान जादा है अब आदी हमारे नौजमानों की संख्या बहुत है उनके हाथ में अगर नौफी नहीं होगी, काम नहीं होगा उनको सई तरह की पढ़ाई नहीं होगी तो आखिर कार हमारे देश का भबिष से क्या होगा इस पे भी हमें सोचना होगा आज जब देश दुनिया के बराबर खड़ा होना चाहता है यहां के होगा है, यहां के नौजमान, यहां के तमाम हमारे बुद्धिजी भी है यहां के साइंटिर्स, प्रॉफिसा, एक्सपर्ट्स, यहां के उद्धोपती चाहते हैं दुनिया के बराबर खड़े हो लेकिन जो सयोग सरकार से होना चाहिए सरकार से नहीं मिल पा रहा है यह सरकारी जो साथ साथ से हैं सत्ता में उत्तपदेश में भी हैं वो तमाम लोग दूसरे मुद्दों पर जाना चाहते हैं सीमाओं के मुद्दों पर जोख उन्हें मजबूती दिखानी चाहिए वो मजबूती सीमाओं पर नहीं दिखा पा रहे हैं इसलिए हम लोगों को संकल्व लेना है कि आने वाले समय मों तब देश का चुनाओ होने जा रहा है हम आप सब लोग तो लड़ेंगे लड़ेंगे लेकिन एक एक नौजमान को जिम्मेदारी है कि वो देश को बचाने के लिए संविदान को बचाने के लिए 2022 देश चुनाओ वो अपना चुनाओ समभाए यों कि जो लोग सक्ता में है उन्होंने कोई वादा पूरा नहीं किया जिनता के बीच में संविदान में से खिलवाड हो रही है किस्णों को ले करके अधादी के 75 साल गुझर गए 75 वाँ हम लोग मना रहे हैं अभी मिदान में जोिठिकार दीघे हैं पिश्णों को दल्तों को हमें अकलल करना चीए कि नीं पाया है कभी कभी सवाल उरता है कि 1931 में कभी जाति जंगना कराई गई थी आज पूरा देश चाहता है जाती जंगर्णा हो और हम समाज़वाजी लोग इसलिए चाहते हैं क्योंकि हमने बहुत करीब से देखी हैं चीज़ें उत्तपदेश में यही सरकार में बैठे लोग जातियों के बीच में जगड़ा कराते हैं कहते हैं आपका अधिकार आपका सम्माम सब कोई और चीन रहा है गभी इस जाती में यह कहना है उस जाती में कहना वो चीन रहा है इस जब आज 15 अगस से पूरा देश आजादी के किवार की तरह मना रहा है तो वहीं सरकार को भी यही फैसा लेना चाहिए कि देश की सबसे बड़ी आवादी की जनगरना हो और कब से कब हमें पता हो कि आवादी में हम क्या हैं और जब कभी कोई पॉलिसी बने कारिकम बने योजनाय बने ओवादी के हिसाब से हाग को संबान में जाए यह एक बार फिर आप सब तो सुतंता दिरस्टी बहुत बहुत बढ़ाए देता हूं अपने कारिकरताओं को इसलिए बढ़ाए देता हूं कि इतनी गर्मी इतनी उमस उन्होंने पसीने की परवा नहीं की मैं लगनों के कारिकरताओं और पूरे प्रदेश से आए हुए सभी कारिकरताओं को धनिवा देता हूं और सबसे जाना आभारी है नेता जी का कि नेता जी आज आ करके बंद्रेश का भारत का जंडा ले रहा है उन्होंने यहां पर पार्टी कार्वला में कि अब हमारी आपके जिन्मेदारी है कि जो रास्ता नेता जी दिखाये था उसी रास्ते पर चल करके समाजवादिओं का एक बार फिर जंडा बुलंड करने का कम हम लोग करेंगे हैं और नेता जी का भी बहुत-बहुत धनिवाज यहां आने के लिए और हमारी पार्टी के कायकरता नेताओं का सत्वा मनोबल बढ़ाने दिनी और अपने चाहिकरताओं का धनिवाज इसलिए 40 डिगरी से ज़्यादा टेंप्रेशर है होमस है गर्मी है सब को पसीना है सब पसीने में हैं और अभी साइकिल चला करके देखी थी कोई नौजमान यहां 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 सानी जिसने साइकिल ना चलाई हो इसलिए साइकिल भी आने वाले समय में चले मैं आदरी एमलसंज जी का आदरी एकिमिन नंदा जी का और आदरी उद्यपरताज जी का पिसे धनिवाद देता हूँ कि आप सब लोगों ने आ करके आज हम लोगों के गीश में पंड़ेगस के बढ़ाईयां भी शुक्ताम भाई दी इसके लिए आपका धनिवाद देते हैं और एक बार फिर संकल दिते हैं कि उत्तव देश जब तरक्य और खुशाली के रास्ते पे जाएगा कड देश चरक्ति करेगा और समाजबादियों ने देश को उधारर दिये हैं कि सडक कैसी दिद्भी चाहिए अस्पताल कैसा होना चाहिए फुल इसके लिए गाड़ी कैसे होना चाहिए नौलिवानों के हाथ में लट्टाप कैसा होना चीए ये उधार रखर कहीं दिये गए हैं तो उत्त पुदेश में समाज बातियों में देख करके दिखाए हैं एक बार फिर हम आप सब का बहुत बहुत धनिवाद और अपने सफेरों का भी धनिवाद जल एफटाऑ स सींध बातियों में participant देख किसा बॉफटा में बातियों का बातियों कि चैए आपके आप सर लाएद और बातियों में समय समय में इसाम डिखाए zaman भूलिवाद कल वाठो टॉर्ट घॉरिम फजरी है अजरी है हुआ और हुआ झाल